हेलो नमस्कार दोस्तों तो आप देख रहे हैं जियो बिन्यूस तो वक्त हो गया है सुबह सुबह की बड़ी खबरों को जानने का आप इस सवाल का जवाब कमेंट में लिख दीजिये तो चलिए जानते हैं आज सुबह सुबह की बड़ी खबरें दिल्ली में अब बिजली पर देना होगा मोटा बिल मांगने पर मिलेगी सस्ती बिजली जिहां दिल्ली सरकार ने सस्ती बिजली को लेकर एक बड़ा फैसला लिया है अब एक अक्टूबर से उनी लोगों को सस्ती बिजली दी जाएगी जो लोग इसकी मांग करेंगे बिजली सबसेडी पर दिल्ली सरकार का ये एक अहम फैसला है इसे पहले अब तक राजधानी दिल्ली में 200 यूनिट तक के बिजली फ्री मिल रही है तो ही 200 से 400 यूनिट तक के इस्तिमाल पर आदे बिजली के बिल माफ किये जाते थे इसकड़ी में दिल्ली सरकार ने अब एल करते हुए कहा कि कुछ लोगों की ये मांग थी कि हम बिजली का बिल दे सकते हैं तो हमें सबसिडी क्यूं दी जा रही है हमें विकल्प दिया जाए कि हम अपना बिजली बिल अदा करना चाहें तो करें ना करना चाहें तो ना करें नई बिजली निती को लिकर अरविंद केज श्रीवाल ने कहा कि कुछ महीने पहले सरकार ने फैसला लिया कि हम उन्हें ही सबसिडिय देंगे जो अपलाई करेंगे। जहारकंड सरकार ने 77 प्रतीशत अरक्षन करने का लिया फैसला, डोमिसाइल पॉलिसी में होगा बदलाओ। जहारकंड में सियासी उठापटक के बीच जहारकंड कैबिनेट ने OBC अरक्षन 27 पीसदी करने को मंजूरी दे दी है। जहारकंड में 1932 का खतियान लागू हो और OBC को 27 प्रतीशत अरक्षन मिले और करमचारियों को उनका अधिकार मिले। इस वज़ा से हो रहा है नियमों में बदलाओ। इसकीप वाले एड्स आने सुरू हो गए हैं। रिपोर्ट के मताबिक यूट्यूब यूजर्स इन 5 अनिसकीपेबल एड्स से काफी ज़्यादा नराज हैं। जिन यूजर्स को ये पाइलेट टेश्ट के दोरान देखने को मिला, उन्होंने अपनी नराजगी ट्वीटर और रेड़िट जैसे प्लेटफॉर्म पर शेयर की है। यूरोप में गूगल पर ठोका गया 4.1 अरब यूरो का जुर्माना, ये है इसकी बड़ी वज़ा। जिहां यूरोपिय संगी दूसरी बड़ी अदलत EU जनरल कोट ने अमेरिकी टेक कमपनी गूगल की पैरेंट कमपनी अल्फाबेट के मुकदमे में फैसला सुनाया है। कोट ने गूगल पर लगाए 4.34 अरब यूरो के जुर्माने में कमी करते हुए इसे 4.125 अरब यूरो कर दिया है। मतलब की कोट ने कमपनी पर 3000 करण रोपै से जादा का जुर्माना ठोका है। करीब 10 साल कुरानिक मामले में यूरोपीय आयोग ने गूगल पर अपने परभुत्व का इस्तेमाल करते हुए कमपर्टीशन को खतम करने का रोप लगाय था। लंबी जाच के बाद आयोग ने गूगल को कमपर्टीशन के नियमों का उलंगन करने का दोसी करार दिया। परधा संबन्दी नियमों को तोड रही है। दो साल के भीतर माइक्रोसोफ्ट समेथ कुछ और कमपनिया भी आयोग से गूगल के खिलाफ ऐसे ही सिकायते करने लगी। सिकायतों में ये भी कहा गया कि गूगल अपने सर्च इंजन के जरिये अपने ही प्रोडक्ट्स को बढ़ावा दे रहा है। इसके अलावा गूगल के खिलाफ कुछ और सिकायते दर्च की गई थी। पुर्व पाकिस्तानी अंपायर असद रौफ का 66 साल की उम्र में हुआ निधन हाट अटेक बनी इसकी वज़ा। 28 T20 इंटरनेशनल और 11 महिला T20 इंटरनेशनल में अंपायरिंग की थी। उन्होंने IPL मैचो सहीत 40 First Class मैचों 26 List A मैचों और कूल मिला कर 89 T20 मैचों में अंपायरिंग की है। एक क्रिकेटर के रूप में उनका डोमेस्टिक करियर भी सफल रहा है। रूप ने 71 First Class मैचों में 3423 रन और 40 List A मैचों में 611 रन बनाए। कभी दुनिया के बहतरीन अंपायरों में से एक माने जाने वाले असद रूप का करियर तब खतम हो गया। जब IPL 2013 स्पॉर्ट फिक्सिंग में उनका नाम सामने आय था। इन दिनों अपनी रोटी कमाने के लिए रूफ लाहौर में पुराने कपडों और क्रॉकरी की दो दुकाने चला रहे थे। कपिल सिब्बल ने सुप्रिम कोट में कहा संस्थान में विश्वास धीरे-धीरे कम हो रहा है। कपिल सिब्बल ने सुप्रिम कोट में पहस के दुरान ये कहा। के लिए अपना पूरा जीवन लगा दिया है। जेस्टिस रस्तोगी ने जवाब दिया कि हम हमेशा कहते हैं कि बार और बेंच रथ का पहिया है। लेकिन जमीनी हकीकत ये है ये दोनों पहिये हैं। जाने एक पहिया कहां जाता है और दूसरा पहिया कहां जाता है जबकि रत वही रहेगा। जिंपिंग और मोदी की मुलाकात पर सस्पेंस बरकरार पुतीन से होगी खास मुलाकात जिहां 15-16 सितंबर उजबेकिस्तान के समरकंद में शंगाई सहयोग संगठन यानि S.C.O की बैठक है। सिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, रूसी राष्टपती ब्लादमिर पुतीन से मुलाकात करेंगे लेकिन चीन के राष्टपती सी जिंपिंग से मुलाकात पर सस्पेंस बरकरार है। हाना की भारत के विदेश मंत्राले ने अभी तक मोदी और पुतीन के बीच बैठकी पुष्टी नहीं की है। बनाया रिकॉर्ड जिहां ब्रिटेन में सबसे लंबे समय तक राज करने वाली महरानी एलिजाबेथ द्युतिये का पार्थिव शरीर स्कॉटलेंड से लंदन पहुचा। पार्थिव शरीर को एयर प्लेन के जरीए स्कॉटलेंड से लंदन ले गया था। बात ये है कि इस दोरान उनके ताबूत को ले जाने वाले प्लेन को इतनी बार ट्रेक किया गया कि एक रिकॉर्ड बन गया है। पार्थिव शरीर को इतनी बार ट्रेक किया गया हो। और गोनाट अटलांटा में रानी के रूप में अपनी पहली उडान के 70 साल बाद महरानी इलिजबेथ दुतिय की अंतीम उडान फाइटर रडार 24 इतिहास में सबसे अधिक ट्रेक की जाने वाली उडान बन गया है। जानकारी के लिए बता दें कि ये वो वेबसाइट है जिस पर प्लेन को ट्रेक किया जा सकता है। मदर्सा सर्वे पर बोले अखिलेश यादो कहा अगर धार्मिक जगह का सर्वे कराना नियाएपुर्ण नहीं है तो ये अस्थाओं को गहरी चोट पहुँचाता है। जिहां उत्तरपतेश की योगी सरकार ने पिछले दिनों प्रदेश भर में गैर मानियता प्राप्त मदर्सों का सर्वेक्षन कराने का फैसला किया था। सरकार का तर्ख है कि इसे मदर्सों की सिख्छा व्यवस्था बहतर होगी और मदर्सों को यूपी मदर्सा बोर्ट से मानेता दिलाने का प्रयास किया जाएगा। सरकार के इस फैसले पर समाजवादी पार्टी के अदेक्ष अखिलेश यादों ने बड़ा वयान दिया है उन्होंने कहा कि किसी भी सम्मानित धार्मिक मजहभी इस्थान का सर्वे करवाना यदि न्यायपुर्ण नहीं है तो ये अस्थाओं को गहरी चुट पहुंचाता है इनसाफ सबसे बड़ा धर्म होता है यूपी में गैर सरकारी मदर्सों के सर्वे के लिए प्रदेश सरकार ने संबंदित अफसरों को एक फॉर्मेट जारी किया है सूबे के सभी जिला मुख्यालियों को आदेश पेचा गया है कि कुल 11 बिंदों पर सर्वे करके पूर्वानमान के बारें बता रहे हैं अंत्यप्रदेश में हल्की बारिश संबव है अंदमान और निकोबार दीपसमू, तमिलनाडो, करनाटक, आंत्यप्रदेश और तेलंगाना में एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश संबव है आज का सुविचार आपकी नाकाम्याबी आपको अपनी गलती सुधारने और वापस दोगुनी ताकत से सफलता हासिव करने के लिए प्रेरित करती है कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और शेर करें और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चानल जियो बिन्यूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को दबाएं और हमारे ओल्ड और लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे प्लेलिस्ट और कम्यूलिटी टैब को जरूर चेक करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आपका सुक्रिया